नमस्कार मित्रों, पीएचडी की एक और सूचना है। यह सूचना है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी रांची से, जो कि झारखंड में स्थित है। यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके बारे में बताया गया है to appear in PhD entrance test 2019 organised by DSPMU Ranchi for admission in PhD programme in in the subject as mentioned in the guideline. Applicant having master degree with minimum 55% mark in aggregate in caste of general BC category और 50% mark in caste of SC ST category. यहाँ से अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं तो आपके कुल मार्क अपने पीजी में पचपन प्रतिशत से ऊपर होने चाहिए। अगर आप ओबीसी हैं तो भी आपको पचपन प्रतिशत मार्क चाहिए। अगर आप एससी एसटी हैं तो आपको पचास प्रतिशत मार्क पर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें है एक वेबसाइट दी गई है W W W dot D S P M U Ranchi dot A C dot in. यहाँ पे डिटेल बताया गया है, लेकिन फीस बहुत ही ज़्यादा है। With prescribed examination fee include the cost of form. यहाँ पे चार हज़ार रुपये फ़ीस जनरल के लिए है, ओबीसी के लिए है, और तीन हज़ार रुपये फ़ीस एस टी एस सी के लिए है। तो आप यहाँ पे ये समझिए कि अगर आप अपने राज्य में ओबीसी हैं तो अदर राज्य में आप जनरल होंगे। यहाँ पे सेंट्रल शायद लागू नहीं होता है, तो दूसरे स्टेट में अगर आप जाएंगे तो जनरल की तरह ट्रीट किए जाएंगे। तो चार हज़ार रुपये फ़ीस तो बहुत ही ज़्यादा है, पता नहीं क्या सोचकर इतनी फ़ीस रखी जाती है। यह फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। For submission of the application the website will remain open from तीन आठ दो हज़ार उन्नीस से सात नौ दो हज़ार उन्नीस तक। Offline form will not be accepted. यहाँ पे ऑफलाइन फॉर्म कोई एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। The admit card for the PhD entrance test can be downloaded from university website for ten days prior to the date of PhD entrance. PhD entrance के दस दिनों के पहले आपका एडमिट कार्ड वेबसाइट पर आ जाएगा और इसे आप वेबसाइट पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी बहुत ज़्यादा इसके बारे में सूचना नहीं आई है कि किस तरह के लोग एग्ज़ाम से छूट प्राप्त करेंगे, किस तरह के लोग एग्ज़ाम देंगे और इसमें क्या-क्या नियमावली होगी, अभी पूरी डिटेल नहीं आ सकी है। तो ये जब अप्लाई होगा यानी कि सात नौ से, तो वेबसाइट पर इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा और इसके बारे में मैं भी आपको सूचना दी जाएगी। टेम्परेली मैं आपको बता रहा हूँ कि एक और पीएचडी है जो आपके सामने है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।